नमस्कार मित्रों, कभी-कभी हमारे सामने ऐसा कुछ घटित होता चला जाता है जिसकी हमने कल्पना भी नहीं की होती, लेकिन हम जान नहीं पाते और जब तक जान पाते हैं बहुत देर हो चुकी होती है। ऐसा ही कुछ हुआ था कूड़ाथाई में रहने वाले एक परिवार के साथ। कूड़ाथाई केरल राज्य के कोझिकोड जिले का एक गांव है। ये गांव पूरे देश में चर्चा का विषय बना हुआ था, अपने किसी अच्छे कार्य से नहीं बल्कि अपने बुरे कार्यों के लिए। यहाँ एक ही परिवार के छह लोगों की हत्या हुई थी। इस मर्डर केस को कूड़ाथाई साइनाइड केस के नाम से भी जाना जाता है। यदि आप सस्पेंस थ्रिलर फिल्में देखना पसंद करते हैं और अच्छी से अच्छी फिल्में देख चुके हैं तो भी ये केस आपको चौंका देगा। इसमें इतने रहस्य और घुमाव हैं कि एक अच्छी सस्पेंस थ्रिलर फिल्म बनाई जा सकती है। लेकिन अभी के लिए फिल्म नहीं बल्कि क्रिस्टो टॉमी के निर्देशन में इस पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई गई है जिसका शीर्षक है curry and cyanide the jolly Joseph case. इसे 22 दिसंबर को नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया है। ये कहने के लिए तो एक डॉक्यूमेंट्री है, लेकिन एक सस्पेंस थ्रिलर फिल्म से अधिक रोमांच है इसमें। इसका प्रस्तुतिकरण अत्यधिक सराहनीय है। जिस प्रकार से इसमें पूरे केस को बताया गया है उससे हमारा इंटरेस्ट लगातार इसमें बना रहता है। हमारी ये इच्छा बनी रहती है कि आगे क्या होगा ये हम जान पाएँ। यदि मैं इस डॉक्यूमेंट्री से संबंधित थोड़ी सी बातें बताऊं आपको तो कूड़ाथाई गांव में एक प्रसिद्ध परिवार में 2002 से 2016 के बीच एक के बाद एक छः मौतें होती हैं। कुछ कुछ वर्षों के अंतराल में ये सब होता चला जाता है, लेकिन किसी को भी ये संदेह नहीं होता कि ये हत्याएं हैं। सब इन्हें एक प्राकृतिक मृत्यु या आत्महत्या मानकर शांत हो जाते हैं। लेकिन कैसे इन हत्याओं पर लोगों का ध्यान गया और कैसे घर की बहू पर ही हत्या का आरोप लगा, ये सब बहुत ही अच्छे से दर्शाया गया है डॉक्यूमेंट्री में। परिवार की बहू जॉली जोसेफ ने कैसे और क्यों मारा परिवार के सदस्यों को, इनके पीछे उसका क्या उद्देश्य था, साथ ही उस पर जो आरोप लगे हैं क्या वास्तव में वो सही ही हैं या झूठ हैं, इन सभी पक्षों पर विस्तार से चर्चा की गई है। आप इस डॉक्यूमेंट्री को निश्चिंत होकर देख सकते हैं। एक मूवी से अधिक थ्रिलिंग एक्सपीरियंस होगा आपको यहाँ पर। ये डॉक्यूमेंट्री है तो अभी के लिए मैं इसे कोई रेटिंग नहीं देना चाहता, पर हाँ, यदि कभी इस पर कोई फिल्म बनी तो मैं उसकी समीक्षा अवश्य करूंगा और रेटिंग भी दूंगा। मात्र एक घंटा पैंतीस मिनट लंबी ये डॉक्यूमेंट्री है, आपका ज़्यादा समय भी नहीं लेगी, लेकिन आप इसे देखिएगा अवश्य। और देखने के बाद आप निश्चित रूप से यहाँ कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएंगे कि एक सस्पेंस थ्रिलर फिल्म से कहीं अधिक अच्छी है ये डॉक्यूमेंट्री।
बहुत कुछ जानने और सीखने को भी मिलेगा, साथ ही जीवन की कड़वी सच्चाई भी देख पाएंगे आप।
मित्रों, वीडियो को अंत तक सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम, जय माँ भारती।